Hello friends, visual arts with Vinny में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग western art की टाइमलाइन में चल रहे हैं और उसमें हमारा पुनरुत्थान, चरम पुनरुत्थान काल जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो वहाँ तक हम आ चुके हैं। आप लोग की सहायता से हो सकता है अभी थोड़ा बहुत स्लो चल रहा है अपना काम, लेकिन फिर भी जितना हो पा रहा है उतना ट्राई कर रही हूँ मैं। और इसलिए आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ चरम पुनरुत्थान का ही। देखिए, जो मुख्य तीन फ्लोरेंसवादी कलाकार जिन्हें कहा जाता है चरम पुनरुत्थान काल का, Leonardo da Vinci, Michelangelo, Raphael. तो हम लोग उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम हो आपकी चित्रकला से रिलेटेड, अगर western art आपके सिलेबस में है, दैट मीन्स आजकल वैसे मोस्टली सभी एग्ज़ाम्स में है वो, और दैट मीन्स के इनका क्वेश्चंस तो आएगा ही, इसलिए ये बहुत अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत है। और इसलिए लियोनार्डो विंसी, इन पे अब हम सेपरेट वीडियोस ही बनाएंगे। अगला वीडियो माइकल एंजेलो पे रहेगा ताकि हम लोग इजीली उसको स्टडी कर सकें, ठीक है। तो ये दोस्तों पहले वाला वीडियो जो है वो चरम पुनरुत्थान काल और अर्ली बोलेंगे आरंभिक पुनरुत्थान काल का हो चुका है। उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपका रह गया है और आपने नहीं देखा है तो आप वो देखें। और अगर फर्स्ट टाइम इस चैनल से जुड़ रहे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके और वीडियोस देखें, वो आपका ही मदद करेगी। और इस वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि लोगों को चरम पुनरुत्थान काल लियोनार्डो दा विंसी जिसको पढ़ने की इच्छा हो वो आराम से इसको पढ़ सके, ठीक है। तो हम लोग आज शुरू क्या करने वाले हैं, लियोनार्डो दा विंसी के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो दोस्तों, हम ये बोलेंगे कि एक बहुत महान हस्ती थे ये, है ना, और इनकी बौद्धिक क्षमता बहुत ज़्यादा थी, है ना। एक जो उनका दिमाग और ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा थी कि ये सिर्फ एक अकेले चित्रकार हम इनको नहीं कह सकते। ये मैंने आपको पहले बताया था कि इन्हें सिर्फ चित्रकार कहेंगे तो ये इनके साथ ही नाइंसाफ़ी होगी, क्योंकि इनको पोलीमैथ कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे कार्य किए हैं इनने, है ना, चाहे वो शरीर शास्त्र मतलब एनाटॉमी से रिलेटेड हो, चाहे वो अंतरिक्ष स्पेस, है ना, एस्ट्रोनॉमी इनसे रिलेटेड हो, चाहे इंजीनियरिंग उनसे, मतलब बहुत सारा काम इस बंदे ने किया है, ठीक है। तो एक बोलेंगे कि western art में ही लियोनार्डो का टॉपिक मैं सिर्फ पुनरुत्थान के लिए नहीं कहूँगी, मैं तो टोटल कंप्लीट western art के लिए कहूँगी कि बहुत महत्वपूर्ण हीरो हैं ये। तो इनको हम अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक है। तो इनका जन्म सबसे पहले कहाँ हुआ, तो वेनिस जगह, जो कि हम बोलेंगे स्वतंत्र फ्लोरेंस, है ना, स्वतंत्र फ्लोरेंस की जो जगह थी वेनिस, जो कि आज क्या है प्रेजेंट में इटली है जो, तो वो वहाँ पे उनका जन्म हुआ था, ठीक है। लियोनार्डो के बारे में कब हुआ था, तो 15 अप्रैल 1452 में लियोनार्डो का जन्म हुआ था। वर्ल्ड आर्ट डे भी जिसको कहते हैं वो लियोनार्डो का जन्म समय पे कहा जाता है, ठीक है।
अब हम क्या बोलते थे, हाँ, उनकी एक अर्ली लाइफ के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि इनका जन्म हुआ, इनके जो पिता हैं उनने तीन चार शादियां की थी, ठीक है। और इनकी मदर की तो डेथ हो गई थी, लेकिन उसके बाद उनने दो शादियां और करी थी अपने कम एज की लड़कियों के साथ, लेकिन वो भी मतलब विदाउट एनी चिल्ड्रन चाइल्ड वो उनकी डेथ हो चुकी थी। वो इनको बहुत प्यार करती थी, मतलब सौतेली माँ थी, लेकिन फिर भी फिर जो चौथी शादी इनने करी थी, चार चार इनके फादर की मतलब चार वाइफ थी, तो चौथी शादी करी थी उससे फिर उनके मतलब उनके और भी ब्रदर सिस्टर्स जो बोलेंगे हम स्टेप ब्रदर सिस्टर्स रहे है ना। और उसमें मतलब उनका ऐसा भी कहा जाता है कि जब लियोनार्डो फोर्टी इयर्स के थे तब उनका एक मतलब उनकी जो स्टेप मॉम का बच्चा भी हुआ था। तो उस समय की ये चीज़ें थी, थोड़ी इनकी अर्ली लाइफ इस इस प्रकार से बीती है, है ना। और क्या हुआ था, तो ये एक वकील के पुत्र थे, ठीक है, वो अपन आगे देखते हैं। इनके जो गुरु हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आप एकदम पहले देख लो, ठीक है। तो इनके गुरु वेरोचियो के नाम से जाने जाते हैं। वेरोचियो वही जिनको आपको हम मैं प्रारंभिक सॉरी आरंभिक पुनरुत्थान में जो मैंने आपको बताया था कि वेरोचियो जिनके शिष्य, जिनके गुरु डोनाटेलो हैं, है ना, डोनाटेलो के शिष्य हैं वो। और यही मैं बताना चाह रही थी आपको कि सॉरी यही मैं बताना चाह रही थी कि वेरोचियो के गुरु डोनाटेलो और लाइक लियोनार्डो के गुरु वेरोचियो, इस तरह से ये तीनों हैं, ठीक है। उसके बाद इनको मिलान भेज दिया गया था, ड्यूक से मिलने के लिए मिलान भेजा था, लेकिन वो भाग के वापस आ गए थे थोड़े समय में, है ना। ये एक जादूगर, वैज्ञानिक, इंजीनियर, रिसर्चर, संक्षेप में यह एक बहुरूपता थे, मतलब कि पॉलीमैथ, ठीक है। ये सब कुछ थे, मैजिशियन, साइंटिस्ट, इंजीनियर, रिसर्चर, ये सब थे, ठीक है। इन्होंने लगातार नोटों और रेखा चित्रों को ही देखा, जहां उन्होंने मीन्स नोट्स, एक कांस्टेंट नोट्स और ड्राइंग्स इन्हीं को देखा और उन्होंने बहुत सारे काम किए, है ना, ह्यूमन एनाटॉमी को लेके, है ना, शरीर शरीर शास्त्र को लेके स्केचेस बहुत कुछ किए हैं। जैसे कि आज हम भी एक आर्ट से रिलेटेड लोग हैं, visual arts से, तो हम यही कहते हैं कि ठीक है पेंटिंग्स वगैरह सब अपनी जगह, लेकिन स्केच आज आपका अपना ड्राइंग आप सही करोगे, आपका स्केच सही करोगे तो आप बेटर कर पाओगे, है ना। तो वही चीज़ होती है। अगर आप देखिए Leonardo da Vinci the great artist, है ना, जिन्हें वर्ल्ड फेमस काम किए हैं, दिए हैं हमको, बहुत ही महत्व है इनका, उनने भी अपने जीवन में बहुत अनेकों स्केचेस किए हैं, ठीक है। आगे आ, उन्होंने यह भी अध्ययन किया है आरेख और नोट मीन्स जो डायग्राम्स हैं और नोट के साथ गर्भ में बढ़ते भ्रूण मीन्स उन्हें डायग्राम्स ये सब चीज़ें भी साइंटिफिक जो हम बोलेंगे कि जैसे जो वॉम्ब में मतलब बोलेंगे गर्भ में जिस तरह से शिशु बढ़ता है उस प्रकार की उसको भी डायग्राम और इसमें स्टडी करिए। तो देखिए किस तरह से इन्हें आर्ट और साइंस को भी बहुत अच्छे से लिंक किया है। समुद्र की लहरें और धाराओं में जो वैज्ञानिक साइंटिफिक रीज़न है उसका भी उनने काम किया है, मतलब उस पर भी वर्क किया है, है ना, जो उसका उनकी क्या वेव्स हैं, करेंट्स हैं, वो सब। एस्ट्रोनॉमी, अंतरिक्ष ज्ञान, जहाज, हवाई जहाज कैसे है ना, हवाई जहाज़ का भी कहते हैं कि पहला जेट प्लेन का जो पहला डिज़ाइन इनने दिया था, है ना, ये सब चीज़ें मतलब एक फेमस नहीं हो पाए, नाम वो नहीं, लेकिन इनने किया था। हथियार, प्रक्षेपास्त्र, है ना, और वेपन्स, मिसाइल्स कहेंगे हम, और अलग अलग नोट्स और स्केचेस के ज़रिए इनने ये सब चीज़ें भी आ, को भी वो किया था, क्या बोलते हैं इसका भी एक तरह से डिस्कवरी ही मान लो आप, वो किया था। वह जीव ज्ञान जो रहता है मीन्स बायोलॉजी, उसके जीव ज्ञान का अध्ययन करने वाले भी रिसर्चर थे। गैलीलियो ने टेलीस्कोप का आविष्कार किया है, सबको पता है। लियोनार्डो ने यह पता लगा लिया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर और उसके चारों ओर घूमती है, मीन्स रोटेशन और रिवॉल्यूशन का जो फंडा है कि किस तरह से अर्थ सन के आसपास घूमती है और ख़ुद भी घूमती है, है ना, मतलब रोटेट भी करती है और रिवॉल्व भी होती है। तो ये चीज़ का पता भी किसने, लियोनार्डो ने लगा लिया था। इस तरह के सर्वांगीय पिंड आ, मतलब किस तरह से कितने एन नंबर ऑफ ये सब साइंस अगर आप लोगों ने पढ़ा है, है ना, ज्योग्राफी उस ये सब चीज़ें देखी है तो आपको अच्छे से समझ आएगा कि किस तरह से पिंड ब्रह्मांड में इतने पिंड वगैरह घूमते रहते हैं, ये सब चीज़ें भी लियोनार्डो ने बनाई है, ठीक है। तो इस तरह से अगर कोई क्वेश्चन आपका आता भी है एग्जाम में क्या कि ये किस मतलब साइंस से रिलेटेड, तो ये आपको बहुत ईजी हो जाएगा क्योंकि ये सब इनने पूरी साइंस की स्टडी कर रखी है, बहुत सारी चीज़ों में, बहुत सारे क्षेत्रों में अपना काम किया है, तो उसका आंसर लियोनार्डो ही होगा। ये आपका मतलब आपको एक पहचानने के लिए बहुत ईजी हो जाएगा। शरीर में रक्त का परिभ्रमण मीन किस तरह से आपके शरीर में, आपके बॉडी में ब्लड ब्लड फ्लो हो रहा है, ये सब चीज़ों का भी स्टडी इनने करी। युद्ध के हेतु सशस्त्र गाड़ियाँ जो मीन्स आज एक वॉर करना है तो उसके आ, उसके लिए क्या बेस्ट गाड़ियाँ और है ना चीज़ें होनी चाहिए, ये सब चीज़ों का भी आविष्कार लियोनार्डो ने किया था। अनेक प्रकार के वायुयान, हेलीकॉप्टर्स ये आपको बता चुके हैं, वो उसके लिए भी एक अलग अलग सी प्लानिंग्स की थी तथा पनडुब्बी की कल्पना भी की थी। किंतु इनमें से वह किसी भी खोज को पूर्ण नहीं कर पाए। ऐसा इनके बारे में बहुत चीज़ कही जाती है कि इन्हें काम शुरू किया, पेंटिंग से रिलेटेड भी बहुत टेक्निक्स को किया, शुरू किया, जैसे मोम की चित्रण विधि ऐसी कुछ करके वो भी उनने किया था, लेकिन उसमें वो सक्सेस नहीं हो पाया, है ना। सक्सेस ठीक है, ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है हमारे लिए कि अगर हम हम ट्राई सब कुछ करें लेकिन अगर हम नहीं सक्सेस कर पाए कोई बात नहीं, हमारे पास अनेकों और रास्ते भी हैं। तो इस तरह से उनने भी बहुत काम किया है दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा हम ये बोलेंगे कि लियोनार्डो का तो मोस्टली पेंटिंग ही देखने को मिला है और पेंटिंग ही हम जानते हैं, विश्व प्रसिद्ध जितनी पेंटिंग्स हैं उनकी दस पंद्रह जो भी हम बहुत अच्छे से उसको जानते हैं। लेकिन ऐसा मत सोचिए कि सिर्फ पेंटर हैं वो, उनने मूर्ति शिल्प का कार्य भी किया है। मूर्ति शिल्प के क्षेत्र में क्यों? क्योंकि वेरोचियो भी डोनाटेलो के शिष्य हैं। डोनाटेलो भी प्रसिद्ध मूर्तिकार थे आरंभिक उसमें, और डोनाटेलो से वेरोचियो ने भी बहुत मूर्तियों में काम किया है और इसलिए ये चीज़ इनमें भी आएगी, जिसमें उसने मानव आकृति को वातावरण से संबंधित स्थिति में निर्मित करने की दृष्टि प्राप्त की थी, ठीक है। किस तरह से हमको ह्यूमन को एनवायरनमेंट में मतलब एक अलग अलग कंडीशंस में जोड़ने की दृष्टि इनने प्राप्त की थी। मूर्तियों में उसने गणनशीलता को प्रभावी रूप से छाया प्रकाश द्वारा प्रस्तुत किया। जी मीन्स जो है तो है, ठीक है। गणनशीलता को किस तरह से किया है, लाइट और शेड के कॉन्ट्रास्ट से उनने उसको शो किया है। अर्ली जो high renaissance है उसका एक बहुत प्रमुख, मैंने आपको पहले चीज़ बोल चुकी हूँ कि फ्लैटनेस को ख़त्म करके लाइट शेड को बहुत कंट्रास्ट में काम करने की कोशिश करी है, है ना। और उसी को हम आगे बढ़ाएंगे जब बरोक पढ़ेंगे तो बरोक में रेम्ब्रांट आते हैं हमारे, और वो ही chiaroscuro means chiaroscuro is a term जो कि लाइट और डार्क के कंट्रास्ट की स्टडी के लिए यूज़ होती है। तो ये चीज़ ही आगे बढ़ रही है। कल तक जो चीज़ एकदम फ्लैट थी, आज हम देख रहे हैं कि किस तरह रियलिस्टिक रियलिज्म लाने के लिए, कुछ वास्तविकता दिखाने के लिए, मानवीयता, क्योंकि देखिए पुनरुत्थान का बहुत मेन टॉपिक था, तो उस चीज़ को क्लियर करने के लिए इनने लाइट और शेड को मूर्ति कला में भी लाए, है ना। पेंटिंग में तो लाएंगे ही सही, है ना। आगे उनने अश्वारूढ़ प्रतिमाओं की योजना मिलती है, मीन्स अश्वारूढ़ बहुत सारे घोड़े की प्रतिमाओं का भी कार्य लियोनार्डो ने किया है, ठीक है। उसका फ़ोटो मुझे नहीं मिल पाया है, लेकिन लियोनार्डो ने बहुत सुंदर तरीके से घोड़ों की मूर्तियों का चित्रण किया है, ऐसा भी माना जाता है। 1499 में जब जब कि अभी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, जब मिलान पर फ्रेंच का अधिकार हो गया था तो लियोनार्डो 1500 में फ्लोरेंस लौट गया था, ठीक है।
उसने स्वयं को उस समय का सर्वोच्च रचनाकारी शास्त्री बनाने का प्रयत्न किया था, उस समय का बेस्ट, ठीक है। अब चित्रकला जो मुख्य है है ना, अपन थोड़ा सा उसको ध्यान दे लेते हैं। तो मैंने आपको उनकी अर्ली लाइफ के बारे में बताया है। तो ये एक मीन्स एक वकील के अवैध पुत्र थे जिनको ऐसा कहा जाता है है ना। और इनका जन्म विंसी कहाँ पे, विंसी जो फ्लोरेंस का रिपब्लिक एरिया था वहाँ पे इनका जन्म हुआ था, ठीक है। सर्वप्रथम जब इनने वेरोचियो के साथ बैप्टिस्मा के एक चित्र को बाईं ओर का देवदूत चित्रित किया तो उसे देख कर के उनने मतलब चित्रण कार्य छोड़ दिया। उनने मतलब मैं बताती हूँ, देखिए क्या हुआ था, जब इनने अपनी आरंभिक शिक्षा करी और इसका इनका इंटरेस्ट दिखने लगा उनके पिता को कि यार इसमें है, तो इनने इसको वेरोचियो के वर्कशॉप में भेजा। वेरोचियो का मैंने आपको बताया था जब वेरोचियो पढ़ाया था कि उसमें उनने वर्कशॉप्स की थी और उसमें बहुत सारे अच्छे आर्टिस्ट मीन्स ब्रुनेल्शी, गिबर्टी, ये भी इनके कंटेम्प्रेरी हैं, तो बहुत सारे अच्छे आर्टिस्ट ने पार्टिसिपेट किया था और इसी में लियोनार्डो भी थे। तो लियोनार्डो माइकल एंजलियो भी थे, है ना। तो लियोनार्डो को इसी समय से मतलब उनके साथ भेज दिया गया था। किसके? वेरोचियो के पास। वेरोचियो को इनने मतलब अप्रोक्स 1464 है ना, ये अपना क्या है, इनकी जन्म कब हुआ था, जब ये शायद 11-12 साल की उम्र में ही थे, तो इनको वेरोचियो के पास भेज दिया गया था। अब जब है फोर्टीन सिक्स फोर्टीन सिक्सटी सेवन इस ये इस समय उनने वेरोचियो के पास भेज दिया था और 1476 तक 1476 तक वो वेरोचियो के साथ रहे थे। कौन? Leonardo da Vinci, ठीक है। तो यही मैं बताना चाह रही थी कि ये यहाँ रहे थे और इन्हें बहुत काम सीखा। तो लेकिन ऐसे ही आपको पता है वेरोचियो ने बहुत, उनने जब अपने समय में कार्य किया था और इस समय जैसे कर रहे थे, लियोनार्डो बहुत छोटे थे तब भले, लेकिन जब वो कार्य कर रहे थे तो एक चर्च की ही बैप्टिस्ट बैप्टिस्टा थी, है ना, उसमें उनने पेंट किया था। तो एक लेफ्ट साइड का एक एंजल लियोनार्डो ने पेंट किया था और वो मतलब बड़ा काम होता है ना, बोलते हैं आधा काम इतना सा तू कर दे चल, है ना। उनका स्टूडेंट था, उनके साथ मतलब काम कर रहे थे। तो एक जो क्षेत्र उनने कार्य किया, एक एंजल का पेंटिंग लियोनार्डो ने किया, तो वो जैसे ही वेरोचियो ने देखा, तो ये कहानी है, ऐसे ही वेरोचियो ने देखा तो वेरोचियो ने चित्रण कार्य छोड़ दिया। मतलब बहुत बड़ी बात है, देखिए उनने उसको देखा तो उन, उनने खुद का चित्रण उनको सही नहीं लगा और उससे उनने अपना चित्रण कार्य छोड़ दिया। और ये आ, मतलब एक इंसिडेंट था, तो वो हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अब जो है जब ये सिक्सटी सेवन में तो ये वेरोचियो के साथ हो गए थे और कार्य करने लग गए थे, अच्छा खासा स्टेटस मीन्स अपना का। 1472 में कलाकार के संघ मतलब आर्टिस्ट गिल्ड के साथ जुड़ गए थे, ठीक है। 1476 तक वेरोचियो के साथ रहे, मतलब 67 आप उसको उल्टा याद रखिए, मतलब बहुत कंफ्यूजन क्रिएट ना हो तो उससे कि सिक्सटी सेवन में उनके पास गए थे और सेवेंटी सिक्स तक आ, मतलब क्या सेवेंटी सिक्स को वो सेवेंटी सिक्स तक वो वहाँ पे रहे थे, ठीक है। अब देखते हैं एक मिनट आगे। अब हम उनका थोड़ा सा कुछ काम देखते हैं। तो देखिए 1472 में गिल्ड के साथ जुड़े वो, तो 1473 में उनने अपना पहला लैंडस्केप बनाया। पहला लैंडस्केप के नाम से फेमस है ये वाला लैंडस्केप, आप देखिए। उनने ये पेन और इंक के द्वारा बनाया था 1473 में। क्या था तो एर्नो वैली, एर्नो वैली ये वही जगह है जहाँ पे ये रहते हैं, जहाँ पे इनका जन्म उस तरह उधर का हुआ था, वेनिस के ही पास की जगह है। तो वहाँ का उनने लैंडस्केप, इनका पहला लैंडस्केप यही माना जाता है, 1473 में बनाया था, है ना। और 1476 तक वो किसके साथ रहे थे? वो 1476 तक वेरोचियो के साथ रहे थे, ठीक है। अब 1474 में, मतलब उस समय भी उनने एक व्यक्ति चित्र बनाया था। उसमें क्या है, इस तरह से हाथ भी दिखाए थे। यह पैनल पर तेल चित्र, मतलब oil painting on mostly paintings oil में है, पैनल पे किया था। राष्ट्रीय संग्रहालय वॉशिंगटन में संग्रहित है ये, राष्ट्रीय संग्रहालय वॉशिंगटन। और इसको क्या कहते हैं, जिनरवा डे बेची, ये उनका एक फेमस काम में से एक है। इस तरह से कैसे उन्हें लाइट शेड को कंट्रास्ट किया है वो आप समझ सकते हैं। ये one of the earliest work है, मतलब है ना, स्टार्टिंग के वर्क हैं। और शायद देखिए एक पेंटिंग वेरोचियो की थी जिसमें एक लेडी ने लोटस पकड़ के ऐसा कुछ पकड़ के और ये वाली पेंटिंग थी, तो उसी से इंस्पायर होके इनने ये वाला काम किया है, ऐसा भी कह सकते हैं। और यही आगे जाके जो वर्ल्ड फेमस मोनालिसा है उसको भी, जो उस पर भी मतलब इस पर संशोधन करके और उनने मतलब हम बोलेंगे कि ये एक उसके लिए भी प्रेरणा स्रोत होगा, ठीक है। तो 1474 में ये था। अब ये एक 1481 में है ना, 76 तक वो उनके साथ थे, क्या बोलते हैं हमारे वेरोचियो के साथ। और 1408 में फ्लोरेंस के निकट ही ईसाई संतों के एक मठ में, है ना, ईसाई संतों का जो एक मठ था, एक मोनेस्ट्री थी, उसमें राज्य अधिकारियों द्वारा ईसा की वंदना, जिसको एडोरेशन ऑफ द किंग और एडोरेशन ऑफ द मैगी ये भी कहते हैं, ये पेंटिंग उन्होंने किया था। कब किया था? 1481 में। और आज कहाँ पे है? तो उफिसी गैलरी फ्लोरेंस में ये स्थापित है, संग्रहित है, ठीक है। तो 1481 में ये जो पेंटिंग है ये एडोरेशन ऑफ द मैगी का है, किस तरह से वर्जिन मैरी क्राइस्ट को गोद में लेके बैठे हैं, है ना, और इस तरह से उनका, उनकी वंदना वो हम ऐसा बता के कर सकते हैं। 1481 के अगले ही साल उन्हें 1482 में शैल खंडों की कुमारी बनाई। ये बहुत ही फेमस पेंटिंग है, वर्जिन ऑफ द रॉक्स किसकी है? leonardo da Vinci की। और दो पेंटिंग्स बनाई इन्हें। देखिए वर्जिन इसमें जो देखिए पूरा इसका लैंडस्केप आप देखो किस तरह से पत्थर पे ये वर्जिन है, क्राइस्ट है और साथ में ये शिशु, मतलब शिशु के साथ हैं ये, इस तरह से ये पेंटिंग बनाई गई है, शैल खंडों की खुमारी जिसको कहते हैं हिंदी में। नेशनल गैलरी लंदन में रखी हुई है एक, और एक है पेरिस कलेक्शन में। इसकी दो कॉपी, दो कृतियाँ बनी थी, तो ये एक तो पेरिस कलेक्शन में है और एक नेशनल गैलरी लंदन में है, ठीक है। आगे देखते हैं।
हम्म, अब 1481 में वो, 1482 में ये, 1483 में इनने क्या किया, अब ये अभी तक फ्लोरेंस में थे, अब ये वहाँ से मिलान आ गए। इनका एक बहुत अच्छा आप कॉन्सेप्ट याद रखें कि फ्लोरेंस से मिलान, मिलान से फ्लोरेंस, फ्लोरेंस से मिलान, मिलान से फ्लोरेंस, यही चलेगा इनका और कुछ नहीं। तो 1483 में वो अब मिलान आ गए। फिर उन्होंने 1489 में एक महिला का चित्र अंकित किया जो कि है ना, जो शायद वहाँ की जो ड्यूक थे, है ना, मिलान में पहले ड्यूक से मिलने भेजा था जब वेरोचियो से शिक्षा ग्रहण चल रहा था उनका, तब भेजा था। थोड़े समय रह के वो और वहाँ से भाग आए थे, वापस आ गए थे ऐसा। लेकिन फिर उनने 1483 में वो वापस मिलान गए, अच्छे बड़े हो गए थे तब तो। और 1489 में वो उनने एक महिला चित्र इस तरह का अंकित किया था, देखिए। और ये चित्र शायद ऐसा कहते हैं कि वहाँ के जो ड्यूक हैं उनकी पत्नी का होगा। और ये कहाँ पे रखा हुआ है, तो पोलैंड के म्यूजियम में ये संग्रहित है, ठीक है। ऑयल पेंटिंग है ये, ठीक है। अगला देखते हैं काम, ठीक है। लोग पूछते हैं कि कैसे हम आपसे अगर कुछ पूछना हो मीन्स एग्ज़ाम को रिलेटेड, नेट को रिलेटेड, तो कैसे पूछ सके, तो आप लोग मुझे डायरेक्ट इन पे टेक्स्ट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, ठीक। कंटिन्यू, ये बार बार बीच में डिस्टर्ब करता है, क्या करें। चलो अब हम देखते हैं अगला, हमारा 1483 तक वो हो गया था। देखिए आपको एक मिनट कहाँ तक हो गया था, 1483, सॉरी 1483 मिलान आ गया। और 89 तक हमने जो देख लिया इनका लेडी विथ एन अरमाइन, ये भी इसको english में बोलेंगे तो ये भी बोलते हैं लेडी विथ एन अरमाइन, एक बहुत फेमस, मतलब इसका एक फेमस नेम है और उसी से जाना जाता है। तो ये लेडी एंड अरमाइन तक काम कर लिया था लियोनार्डो ने। और उसके बाद जो है हम आते हैं, उनने दूसरा चित्र किया था उसी समय के आसपास, लेडा और स्वान का चित्र, है ना। कहते हैं ये स्केच किया था और उसी का स्केच मीन्स उसी की प्रतिकृति, ये इस तरह का, ये जो है ये लियोनार्डो का स्केच है, एक लेडी है जो कि स्वान के साथ है, ठीक। इसी का कॉपी मीन्स रफेल ने किया था। रफेल ने भी क्या किया था, इसी की अनुकृति की थी और स्केच किया था। और ये इस तरह का जो पेंटिंग है ये भी मतलब प्रेरणा इनसे ली, लेकिन इन्हीं के जो लियोनार्डो के फॉलोअर्स थे उनने ये काम किया था। लेडी है स्वान के साथ, मतलब हंस के साथ, ठीक है। अब ये देखिए हम यहाँ तक आ गए 1489 के अप्रॉक्स, 90 के अप्रॉक्स। अब वो जो कि पहले आए थे कहाँ पे, अपने मिलान आ गए थे, लेकिन 1499 तक मिलान में रहे थे वो। और फोर्टीन क्यों, क्योंकि 1499 में फिर क्या हो गया था, फ्रेंच अधिकार हो गया था वहाँ पे, तो इसलिए उनको वहाँ से निकलना पड़ा था। तो फोर्टीन नाइन उसी बीच, उसी से पहले मतलब उनने 95 से 98 के समय मिलान में ही जो सेंटा मेरिया चर्च है वहाँ की उपासना गृह में ईसा का अंतिम भोज, जो कि लास्ट सपर के नाम से फेमस म्यूरल है, वो बनाया और उसको उनने फ्रेस्को में नहीं बना के उन्हें ऑयल पेंटिंग प्लास्टर पे ऑयल मीडियम से बनाया। ठीक है, तो ये एक फेमस वो है जो कि उनका, उनने जब वो मिलान से फ्लोरेंस वापस लौट रहे थे, आ, है ना, मिलान से फिर से फ्लोरेंस आ रहे थे क्योंकि फ्रेंच अधिकार हो गया था, उससे पहले उन्होंने लास्ट सपर का काम किया था। ठीक है, 1499 में पुनः फ्लोरेंस लौटा है, क्यों? क्योंकि उस पर मिलान पे फ्रेंच का अधिकार हो गया था। फिर वहाँ, है ना, ये हो गया था। फिर वहाँ पे उनने सीजार बोर्जिया के इंजीनियर के एज ए इंजीनियर काम किया। एक बहुत अच्छे शरीरविद माना गया था उनको। क्यों? क्योंकि उनने ना, एक मैं लेना भूल गई हूँ उनका काम, उसमें जाना जाता है कि वो उसमें उनने क्यों? क्योंकि उनने ह्यूमन जो हमारा एक तरह से फिगर है, एनाटॉमी है, उसको कैसे अलग-अलग पोजीशन में होएगा, जैसे इस पोजीशन में क्या, इस पोजीशन में क्या, ऐसे करके उनने एक सर्कल में वो उसको उनकी अलग-अलग पोजीशन शो की। तो इसलिए उनको एक बहुत बड़ा शरीर शास्त्र, शरीरविद, एनाटॉमिस्ट भी कहा जाता है। अच्छा, जो आपको एक बार लास्ट सपर, एक मिनट, लास्ट सपर को मैं बताना भूल गई हूँ कि अब आप इसमें ही देखें तो इस तरह से जीसस क्राइस्ट बीच में बैठे हैं, छः इस तरफ छः इस तरफ हैं। थोड़ा सा इस पेंटिंग को समझिए, इनमें अलग-अलग जो एक्सप्रेशंस दिखाए गए हैं बहुत सुंदर है। पीछे तीन खिड़कियां हैं और जो इसको इनका ये ऑल सब हैं, ये पर्सपेक्टिव के उसमें देखेंगे तो एक होरिजोन में है, है ना, तो इस चीज़ से है ना इसका जो पर्सपेक्टिव है कितना प्रॉपर और आ, किस तरह से शो किया गया है वो आप देखें। और इसलिए कहा जाता है कि लियोनार्डो ने एक पर्सपेक्टिव की थ्योरी भी दी है। देखिए एक और देखिए, इसने मोम चित्रण पद्धति को भी आजमाया था और लेकिन उसमें वो असफल रहे थे, मतलब वो ढंग से उसको नहीं कर पाए थे हैंडल। ठीक है, आगे देखते हैं अब वो कहाँ आ गए हैं। अब वो मतलब क्योंकि वाप फ्लोरेंस आ गए हैं मिलान से, तो 1500 से 1504 में उन्होंने विश्व प्रसिद्ध मोनालिसा बनाई और ये फ्लोरेंस के अधिकारी फ्रांसिस्को डेल गायकोंडो की तीसरी पत्नी, मतलब ऐसा कहा जाता है कि उनकी तीसरी पत्नी की आ, का पोर्ट्रेट है ये। किसका? फ्रांसिस्का डेल गायकोंडो। कब बनाया? 1500 से 1504 के बीच में, सॉरी 4 या 3 के बीच में इनने ये बनाया है। इसमें इसकी ये स्पेशलिटी है, इसकी सबसे ज़्यादा इनकी जो एक मिस्टीरियस स्माइल है, मिस्टीरियस मुस्कुराहट है, वो स्पेशलिटी है। पीछे जो लैंडस्केप को उनने शो किया है वो स्पेशलिटीज़ है। तीसरी चीज़ लाल रंग के विभिन्न शेडों से बनी गई है। चौथी चीज़ लाइट और शेड जो है उसका आ, मतलब उसको एक लाइन से डिवाइड नहीं करके उसको एक बहुत अच्छे से इन्हें मिक्स्ड किया है, वो बहुत बढ़िया बोलते हैं उसमें, है ना। और दूसरा क्या कि उन्हें कोई ऑर्नामेंट्स नहीं पहने पर फिर भी बहुत सुंदर है, ध्यान सीधे उन पे ही केंद्रित होता है। ठीक है, तो यही चीज़ें हैं कुछ इम्पोर्टेंट मोनालिसा की। आ, आगे देखें तो 1503 में अभी हाँ 1503 में इनने सेंट एन के साथ वर्जिन और क्रिस्ट का जो पेंटिंग है वो बनाया था, कुमारी और ईसा का। ये पेंटिंग देखिए, सेंट एन कौन थी? तो जो वर्जिन मैरी थी उनकी मदर है सेंट एन। तो ये एक बहुत सुंदर पेंटिंग है जो कि तीन जनरेशन को शो की हुई है, ठीक है। सेंट एन, वर्जिन मैरी और जीसस क्राइस्ट, तीन जनरेशन को शो किया हुआ है। और बहुत लोग इसको 1503 में बना था फ्लोरेंस के समय, तो बहुत लोग इसे लास्ट पेंटिंग भी मानते हैं उनकी, है ना। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यही हो। फिर जो है देखो अभी फ्लोरेंस में थे, 1506 में वापस मिलान आ गए वो, ठीक है। और 1507 में उनने सेंट जॉन का एक व्यक्ति चित्र बनाया था, उनका अंतिम चित्र ये माना गया है, है ना, ये भी माना गया है, वो भी अब आप देख लें उस समय क्या है। तो सेंट जॉन द बैप्टिस्ट का ये व्यक्ति चित्र बनाया था और इसमें ऐसा दिखने लगा था कि अब थोड़ा सा काम में उनकी प्रॉब्लम आ रही है, मीन्स जो भी उनको वो था उसमें आ गया। और अपने अंतिम दिन में तो वो वैसे ही विज्ञान की तरफ जुड़ गए थे ज़्यादा। अपने अंतिम दिन में शांति से फ्रांस में बिताए उनने, है ना, फ्रांस में आ चुके हैं अब वो। और मतलब मिलान में ये काम करके वापस वो फ्लोरेंस में आ गए थे, सॉरी फ्रांस में। और वहाँ पे उनने फ्रांसिस वन राजा जो थे वहाँ के पैलेस में, फ्रांस के ही एम्बोसिस में, है ना, उधर के एम्बोसिस के पास एक पैलेस में उन्होंने उनको इनवाइट किया था और वो वहीं रहते थे। तो फ्रांसिस वन फर्स्ट, ये राजा का नाम था, ये लिखा है देखिए ये, है ना। तो इन राजा ने उन्हें आमंत्रित किया था, वहाँ वो आए अपने अंतिम दिन में। वो मोस्टली वो किसमें, वो इन्हीं में रह गए, काय में, विज्ञान की तरफ जुड़ गए और इन्हीं सब चीज़ों में वो जुड़ गए। ठीक है। फिर वो उनको 2 मई 1519, 67 साल के थे वो जब, तो एम्बोइस में, वहीं जो पैलेस में वो रहते थे वहाँ पे फ्रांस में उनको आ, मतलब अटैक, पैरालाइज अटैक से उनकी डेथ हो गई, ठीक है। दूसरी चीज़, बहुत चीज़ें देखने को मिलती है इनकी कि उनने मतलब एक स्त्री की और बहुत कितना सारा पेंटिंग किया। देखिए लेडी विथ अरमाइन, मोनालिसा, है ना, और वो, वो वर्जिन ऑफ द रॉक्स, है ना, बहुत सारी पेंटिंग्स उन्होंने किया है। एडोरेशन ऑफ द मेगी, उसमें भी है वर्जिन मैरी, तो वो उससे उनकी शैलखंडों की खुमारी ले लें आप, तो इन सब में उनकी स्त्रियों को के प्रति, स्त्रियों के प्रति जो एक बोलेंगे रिस्पेक्ट है, वो शो होता है कि बहुत बढ़िया तरीके से उनने इसमें काम किया है, ठीक है। अब आगे देखें, इनकी मृत्यु हो गई। अरे ये क्या हो रहा है, ओके, अब चाहिए एक बार आपको रिवाइज़ करा देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है Leonardo da Vinci, तो इनको एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं अपन। 1452 में इनका जन्म हो गया था फ्लोरेंस के वेनाइस में, है ना, 1452 में जन्म हुआ। अभी ये कहाँ पे हैं? फ्लोरेंस में, क्योंकि ये कन्फ्यूजन होगा फ्लोरेंस से मिलान, मिलान से फ्लोरेंस कैसे, तो 1452 में इनका जन्म हुआ था 15 अप्रैल को, है ना, और वेनाइस में हुआ था। फिर क्या हुआ था तो 67 में वेरोचियो के साथ ट्रेनिंग पे भेज दिया था। 67 से उल्टा याद रखेंगे 76 तक उनका वो वेरोचियो के साथ रहे, ठीक है। उस बीच में, उसी बीच की बात कर रही हूँ, उस बीच में मिलान भेजा ड्यूक से मिलने, तो अब ये क्या फ्लोरेंस से कहाँ आ गए, मिलान आए थे पहली बार, पहली बार आए तो वापस भाग के आ गए थे, ये आपको पता है। 1472 में गिल्ड के साथ जुड़े, है ना। फिर क्या हुआ, मिलान से फ्लोरेंस ये भाग के आ गए, देखिए फ्लोरेंस से मिलान भेजा ड्यूक से मिलने, फिर वो वापस फ्लोरेंस आ गए। तो अब ये चीज़ जो है वो सब फ्लोरेंस में रहेगी। फिर 1473 में पहला लैंडस्केप बनाया एरनीस वैली की, फिर 74 में लेडी का पोर्ट्रेट बनाया था, आपको पता है वो। फिर एडोरेशन ऑफ द किंग जो ईसा की वंदना 1482 में बनाया, 1481 में बनाया, और 1482 में वर्जिन ऑफ द रेक्स शेल खंडों की कुमारी ने बनाया। फिर क्या हुआ, फिर मिलान आ गए 1483 में मिलान आ गए, 1499 तक मिलान में रहे। तब क्या काम किया तो 1489 में लेडी विथ करमाइन जो आपको बताया है, है ना, जो लेडी वाइट कोट में और वो उसको पकड़ के वो वो वाला बहुत सुंदर पेंटिंग बनाया उनने। लेडा और स्वान बनाया, इसी बीच लास्ट सपर बनाया, मिलान के ही सेंट्रम एरिया में लास्ट सपर बनाया 1495 में। अब आगे देखें फिर क्या हुआ, फिर मिलान से 1499 में जब फ्रेंच अधिकार हो गया तो पंद्रह चौदह सौ निन्यानवे से पंद्रह सौ छः तक जो मोनालिसा वाला टाइम पीरियड है उस समय वो वापस फ्लोरेंस में आ गए। तो 1500 से 1504 मोनालिसा बनाई, 1503 में Virgin and Christ with Saint Anna वो बनाई, है ना, सेंट एना के साथ वर्जिन और आ, कुमारी और शिशु ये बनाया। फिर 1506 में, छः तक तो रुके, 1506 में वापस आ गए मिलान। 1507 में सेंट जोन द बैप्टिस्ट ये बनाई, व्यक्ति चित्र बनाया। और फिर आखिरी में फ्लो जब फ्रांसिस एट किंग ने इनको बुलाया तो उनकी पंद्रह है ना वहाँ रहे और 1519 में इनकी डेथ हो गई। तो मोस्टली ओवरऑल आप देखें तो 1452 से, एक मिनट, 1452 से 1519 की जर्नी इनकी रही, ठीक है। और एक चीज़ और याद रखें कि पंद्रह अप्रैल को इनका जन्म हुआ और डेट भी आप याद रखिए क्योंकि ये लियोनार्डो हैं। पंद्रह अप्रैल 1452 को जन्म हुआ और दो मई 1519 में इनकी डेथ हुई। ठीक है, तो बहुत अच्छे से इसको याद रखना, अगर कम पड़े तो एक आध बार और देख लेना। और यही सब शायद इसमें बहुत कुछ कवर हो गया, लेकिन लियोनार्डो टॉपिक बहुत वास्ट है। अगर कुछ छूट गया तो कमेंट सेक्शन पे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, आपका सपोर्ट मिलता है तो अच्छा लगता है। कोशिश करूँगी जल्दी से अपना नेक्स्ट वीडियो आए, है ना। और कोई भी गलती हो गई हो तो माफ़ कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और अब जो हम अपना अगला वीडियो लाने वाले हैं वो माइकल एंजेलो पे होगा। बहुत महान कलाकार ये भी हमारे चरम पुनरुत्थान काल के, ठीक है। तो अब तब तक के लिए bye bye, wish you very all the best. अच्छे से पढ़ाई करो दोस्तों, बहुत कम समय रह गया है और बिल्कुल बढ़िया से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। Thank you so much.